दोस्तों, आज हम बनाएंगे व्रत का हल्का फुल्का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। ये बहुत जल्दी बन जाते हैं और इतने कुरकुरे व मज़ेदार होते हैं ना कि आप इसे व्रत क्या बिना व्रत के भी बनाकर खाना चाहेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर हमने थोड़े बड़े साइज के दो कच्चे आलू ली है। इनको छिलने के बाद पानी में डाल दिया है, जिससे कि आलू काले ना पड़ें। अब आलूओं को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटकर इनको पानी में डालते जाएंगे। देखिए इस तरह से। आप चाहें तो आलू को लंबाई में पतला पतला काट लीजिएगा, उसके बाद इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिएगा। मैंने आलू के पहले आठ भाग कर लिए हैं, उसके बाद इसे एक साथ काट लिया है। इस तरह से इसके छोटे-छोटे पीसेज हो गए हैं। अब इनको एक से दो बार पानी से अच्छे से धुल लेंगे और इनको बॉयल कर लेंगे। तो इसके लिए कढ़ाई में हमने दो गिलास पानी गर्म कर ली है। इसमें हम ये आलू डाल देंगे और इनको दो मिनट तक पका लेंगे। और दो मिनट पकाने के बाद देखिए आलू लगभग 50% तक कुक हो चुके हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। आलूओं को हमने बाउल में निकाल ली है और थोड़ा ठंडा कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक इंच ग्रेट किया हुआ अदरक, एक छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। मैंने एक चम्मच से थोड़ा सा कम नमक डाला है। और अब हम इन सभी चीज़ों को आलूओं में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं इसे व्रत के लिए बना रही हूँ तो मैंने इसमें बहुत कम मसाले डाले हैं। बिना व्रत के बना रहे हो तो आप इसमें चाट मसाला पाउडर, गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। उससे नाश्ता और भी ज़्यादा चटपटा हो जाएगा। और देखिए सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर ली है। अब बाइंडिंग के लिए इसमें हम डाल रहे हैं चार बड़े चम्मच अरारोट। अरारोट व्रत में खाया जाता है दोस्तों। अगर अरारोट नहीं खाते हो तो समा के चावल को पीस कर ले सकते हैं। बिना व्रत के बना रहे हो तो आप इसकी जगह चावल का आटा या कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। इससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बनता है। तो थोड़ा-थोड़ा करके हमने इसमें चार बड़े चम्मच अरारोट डाला है। कप से नापें तो ये आधा कप है। आलू गर्म है तो ये इनके ऊपर अच्छे से चिपक जाते हैं। एक से दो चम्मच हम इसमें पानी डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह से ये चिपचिपे से हो जाते हैं और नाश्ता आसानी से बन जाता है। अब नाश्ते को शेप देने के लिए इस तरह की छन्नी ले लीजिए या छोटी प्लेट ले लीजिए। इसके ऊपर ये आलू का मिश्रण रखिए और इसे फैला लीजिए। इस तरह से नाश्ते का शेप अच्छा आ जाएगा। आप इसे प्लेट में भी बना सकते हैं। आलू के मिश्रण को प्लेट में बराबर से फैला लीजिए और इसे हाथों में इस तरह से निकाल लीजिए। इस तरह से भी नाश्ते का शेप अच्छा आ जाता है। अब चलिए इनको हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए पैन में मैंने दो चम्मच तेल गरम कर ली है। इसमें हम ये एक एक करके डाल देंगे। देखिए इस तरह से।
और इनको मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। और जब ये एक तरफ से क्रिस्पी हो जाए तब हम इनको दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरे तरफ से भी क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। और देखिए दूसरे तरफ से भी इनका कलर गोल्डन हो गया है, तो अब हम इनको निकाल लेंगे। आलू 50% तक पके हुए हैं, तो इनको फ्राई करने में 4 से 5 मिनट का समय लगता है और ये कम तेल में भी एकदम क्रिस्पी फ्राई हो जाते हैं और बाज़ार में मिलने वाले फ्रेंच फ्राइज से कम नहीं लगते हैं। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आते हैं। तो सारे नाश्ते को हमने फ्राई कर ली है। व्रत के लिए बना रहे हो तो इनको हरी चटनी या चाय के साथ खाइए और बच्चों को देना हो तो टोमेटो केचप या मेयोनीज के साथ। ये खाने में बहुत ही क्रंची व टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों आप इस स्नैक्स को कब ट्राई कर रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।